हेलो प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल anoop study में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग लेसन तेईस का टॉपिक शुरू करेंगे, गतिमान आवेश के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र। ठीक है, इसके पिछले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था अनंत लंबाई के ऋजुरेखी धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र तक। ठीक है, कि कोई चालक तार है तो उसके कारण कितना चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, अनंत लंबाई का हो। ठीक है, तो आज हम लोग बात करेंगे गतिमान आवेश के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र। ठीक है, तो हमने जैसे आपको पढ़ा कि जब भी कहीं भी यदि आवेश क्या कर रहा है, गमन कर रहा है यानी प्रवाह कर रहा है, तो वहां पे चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा, उत्पन्न होगा। ठीक है, यानी आवेश आपका मूव करेगा तो वहां पे चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा, उत्पन्न होगा। तो देखेंगे कि हमारे जो गांव में वायर आते हैं तो वो भी क्या है, उसमें भी आवेश प्रवाह कब होगा, सॉरी धारा कब हो मिलेगी हमें, कब धारा कब आती है, तो जब आवेशों का प्रवाह होता है तब। तो जब आवेशों का प्रवाह होगा तो चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न होगा। ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न होगा। ठीक है, तो देखिए जो वायर आते हैं तो उनके बीच डिस्टेंस रखी जाती है, डिस्टेंस रखी जाती है ना, तो इसीलिए रखी जाती है क्योंकि जब भाई किसी भी वायर में आप विद्युत धारा को प्रवाहित कर रहे हैं तो आवेश प्रवाह होंगे तो उनके कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र होगा। तो भाई दो तार है तो इसके कारण भी उत्पन्न होगा, इसके कारण भी उत्पन्न होगा। ठीक है, तो आगे आप लोग पढ़ेंगे कि दो समांतर चालकों में धारा प्रवाहित होने के कारण में कितना बल लगेगा। तो जब दो तार हैं, ठीक है, और दोनों में धारा बह रही है तो इनके बीच एक फोर्स कार्य करने लगेगा। ठीक है, यदि समान दिशा में है तो एक दूसरे को क्या करने लगेंगे, आकर्षित करने लगेंगे। ठीक है, यानी तार पास पास आने लगेंगे, इनकी दिशा विपरीत रहेगी तो दूर दूर जाने लगेंगे। तो इन्हीं को दूर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इनके बीच एक मानक मतलब एक निश्चित दूरी रखते हैं। ठीक है, ताकि इनके बीच ये जो फॉल्ट आएगा ऐसे कोई न प्रभाव पड़े। ठीक है, तो किसी भी चालक तार में आप धारा को यानी आवेश को प्रवाहित करेंगे, ठीक है, आवेश को प्रवाहित करेंगे तो क्या होगा, उसके कारण चुंबकीय क्षेत्र एक उत्पन्न होगा। तो उसी को हमें बताना है कि उसके कारण कितना चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, यही हमें बताना है। ठीक है, तो मान लेते हैं कि कोई चालक तार है, क्या है, कोई चालक तार है, ये हमारा क्या है, चालक तार है। ठीक है, ऐसे मान लीजिए कैसे भी, ये हमारा क्या है, चालक तार है। ठीक है, और इसमें हमारा क्यू आवेश क्या कर रहा है, प्रवाहित हो रहा है। क्यू आवेश हमारा क्या हो रहा है, प्रवाहित हो रहा है। ठीक है, और जो ये आवेश है इसका जो वेग है, इसका जो वेग है वो वेग क्या है, तो भी, भी वेग से क्या कर रहा है, भी मीटर पर सेकेंड के वेग से क्या कर रहा है, गति कर रहा है। ठीक है, तो जब यह चालक तार में यह आवेश प्रवाहित होगा तो इसके कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र हमें बताना है। तो जरूर भाई चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न बताने के लिए हमें कोई एक निश्चित बिंदु मानना पड़ेगा, यानी एक, एक बिंदु मानना पड़ेगा। चलिए हम वो बिंदु मान लेते हैं, ये P है, ठीक है। इसी P बिंदु पे हमें चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। तो इस Q और इस इसका वेग है इधर, ठीक है, ऐसे जा रहा है, ये इसके ये मान लीजिए दूरी है P की, तो इसके बीच एक थीटा एंगल हम मान ले रहे हैं, ठीक है। इसके वेग और इस बिंदु के बीच हमारा क्या बनेगा, कोण बनेगा, ठीक है। तो चलिए उस कोण को हम मान लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि हमें इसके बीच क्या बताना है, इसकी दूरी को मान लेते हैं आर, ठीक है, बताना है चुंबकीय क्षेत्र। तो देखिए जब भी किसी चालक तार में हम धारा प्रवाहित करेंगे, धारा प्रवाहित मतलब आवेश क्या होंगे, प्रवाहित होंगे, उसमें आवेश क्या होंगे, प्रवाहित होंगे, तो उसके कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। और वो चुंबकीय क्षेत्र किससे डिनोट करते हैं, बी से। क्या होता है, तो चुंबकीय क्षेत्र जो होता है या क्यू के क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। तो बी जो होता है क्यू के क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। यानी आवेश की मात्रा ज्यादा बढ़ाएंगे तो आपकी क्या होगी, आवेश की मात्रा बढ़ाएंगे तो धारा का मान बढ़ेगा, धारा का मान बढ़ेगा तो चुंबकीय क्षेत्र का भी मान क्या होगा, बढ़ेगा। तो ये समानुपात में होता है, ठीक है। बात कर लेते हैं वेग के, तो जो B होता है समानुपाती होता है V के भी, यानी जो आवेश होगा जितनी तेजी से गति करेगा, जितनी स्पीड से जाएगा, उसके कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड उत्पन्न होगा, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड चुंबकीय मैग्नेटिक, ठीक है, वो क्या होगा, ज्यादा होगा, ठीक है। इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक जो फील्ड होगा वो ज्यादा होगा, जितना तेजी से गति करेगा उतना ज्यादा उत्पन्न होगा। तो ये जो B है Q और V से क्या, V से क्या रखता है, समानुपात रखता है, ठीक है, क्या रखता है, समानुपात। और जो इसके V और R के बीच जो थीटा कोण बन रहा है इसकी जया के भी समानुपाती में होता है, यानी B proportional sine theta, ठीक है, साइन थीटा। इस कोण का मान, ये जो कोण है इसकी जया का क्या होता है, समानुपाती होता है, ठीक है। और इस दूरी के क्या होता है, वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी B indirectly proportional one upon R square, ठीक है, समानुपाती। जब इन सबको मिलाएंगे एक जगह तो क्या लिख सकते हैं हम इसको, B proportional Q V sine theta upon R square, R square लिख सकते हैं। और यहां से आपको पता है प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटाते हैं तो नियतांक लगता है, जैसे मान लीजिए के आ गया Q V sine theta upon R square, जहां पे के क्या है हमारा नियतांक है, क्या है, नियतांक है, और इसका मान होता है mu zero upon four pi, mu zero upon four pi. इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू की बात करें तो होता है दस घात माइनस सात, दस घात माइनस सात। पिछली क्लास में भी हमने इसके मान को पता किया है, ठीक है, इसके मान को जानते हैं, तो ये होता है। तो यहाँ पे रख देंगे तो b बराबर फार्मूला क्या आ जाएगा, mu zero upon four pi into क्या आ जाएगा, Q V sine theta upon R square upon R square. यही जो है हमारा किसी चालक तार में आवेश को, ठीक है, वी वेग से, यानी किसी गतिमान आवेश के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र है। किसी चालक तार में किसी गतिमान आवेश के कारण उत्पन्न चुंबकीय जो क्षेत्र होगा बी बराबर Q mu zero upon four pi Q V sine theta upon R square. ये हमें फार्मूला बस यही याद रखना है, ठीक है, बात समझ में आई है। और क्यों इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होता है ये भी आपको पता हो गया कि जहां पे भी धारा है, जहां पे भी आवेश है, वहां पे मैग्नेटिक मैग्नेट उत्पन्न हो सकता है, ठीक है। यानी जब हम आवेश को गति में लाएंगे तो वह चुंबकीय क्षेत्र क्रिएट कर देगा, ठीक है। या किसी मैग्नेट को अगर हम मोशन में लाते हैं तो वो इमें धारा को उत्पन्न कर देगा, ठीक है। चलिए, तो इसीलिए कहा जाता है जहाँ पे विद्युत है वहाँ पे चुंबक संभव है, जहाँ पे चुंबक है वहाँ से विद्युत धारा उत्पन्न कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये आपको फार्मूला याद रखना है, बात समझ में आई है। चलिएगा, तो ये फार्मूला आप लोग नोट कर लीजिएगा। जो अगला टॉपिक है हम लोग पढ़ेंगे धारावाही कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र, धारावाही कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। तो ये फार्मूला आप लोग नोट कर लीजिएगा। अगला टॉपिक क्या है हमारा, धारावाही कुंडली, ठीक है, धारावाही कुंडली के केंद्र पर, के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है, के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, यानी उसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र कितना होता है ये हमें क्या करना है, बताना है, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। तो आपको पता है धारावाही कुंडली क्या होती है, तो एक लोहे के, ठीक है, लोहे के ऊपर क्या करते हैं हम लोग, इंसुलेटेड कॉपर वायर को क्या करते हैं, लपेट कर और बनाते हैं, ठीक है। देखिए यही ठोस रहेगा तो उसे धारावाही कुंडली कहते हैं, यहीं से ये बीच से खोखला हो जाए, ठीक है, तो इसको परिनालिका कह देते हैं। क्या कह देते हैं, परिनालिका, ठीक है। तो इसके ऊपर हम लोग क्या करेंगे, इंसुलेटेड वायर का क्या करेंगे, ऐसे फेरे लपेट देंगे तो ये क्या बन जाता है हमारा धारावाही कुंडली, इसी को बोलते हैं, ठीक है। इसके कारण हम लोग मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न करते हैं। जितना फेरों की संख्या ज्यादा होगी उतना ही ज्यादा शक्तिशाली मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, उत्पन्न होगा, ठीक है। बहुत सारे शक्तिशाली विद्युत चुंबक बनाए गए हैं इसी तरह, ठीक है।
इधर से धारा जाती है तो एक तरफ से निकल आती है, ठीक है। इसमें धारा के प्रवाह के कारण ही क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर क्या हो जाता है, उत्पन्न हो जाता है। क्या हो जाता है, इलेक्ट्रिक फील्ड उत्पन्न हो जाता है, अर्थात यह चुंबक की भांति कार्य करने लगता है। किसकी भांति, चुंबक की भांति क्या करने लगता है, कार्य करने लगता है, ठीक है, चुंबक की भांति कार्य करने लगती है सब। बात समझ में आई है? तो ये हमारा है धारावाही कुंडली के, तो इसके केंद्र पे कहाँ निकालना है, इसका कोई ना कोई एक सेंटर पॉइंट होगा, ठीक है। तो उसके केंद्र पे हमें क्या निकालना है, इसका चुंबकीय क्षेत्र निकालना है कि इसके केंद्र पे जो हमारा बी होगा चुंबकीय क्षेत्र वो क्या होगा, यही हमें निकालना है, ठीक है। तो चलिए, जो ये धारावाही कुंडली है, ठीक है, इसकी हम लोग त्रिज्या, ठीक है, इसकी त्रिज्या हम मान लेते हैं, क्योंकि भाई ये ऐसे ही गोलाकार ही होगा ना, बेलन टाइप का, तो बेलन के सिरों पे क्या होता है, वृत्त होता है, तो इसकी हम त्रिज्या मान लेते हैं कि क्या है इसकी त्रिज्या, इसकी त्रिज्या हमारी क्या है, इसकी त्रिज्या है आर, ठीक है, इसकी त्रिज्या क्या है, आर है। और इस पे जो इंसुलेटेड कॉपर के वायर लपेटे गए हैं, इनके फेरों की जो संख्या है उसको मान लेते हैं एन, यानी फेरों की संख्या, संख्या बराबर क्या है, एन है, संख्या बराबर एन है, ठीक है। तो आपको पता है जनरली अभी हमने बताया कि जो चुंबकीय क्षेत्र है यह प्रोपोर्शनल होता है आई के या क्यू के। क्यों? क्योंकि आई यानी धारा का मान बढ़ेगा, अर्थात क्यू का मान बढ़ेगा तभी तो धारा का मान बढ़ेगा, और धारा का मान बढ़ेगा तो चुंबकीय क्षेत्र बढ़ेगा, तो बी समानुपाती होगा आई के, ठीक है। अब हमने अभी यही बताया कि जितना इस पे वायर की जो फेरों की संख्या होगी ज्यादा होगी, यानी जितने फेरों की संख्या आप बढ़ाएंगे उसके कारण जो मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक जो फील्ड उत्पन्न होगा, यानी विद्युत चुंबकीय जो क्षेत्र उत्पन्न होगा वो ज्यादा होगा, ज्यादा होगा। इसका मतलब जो चुंबकीय क्षेत्र होगा वह एन के समानुपाती में होगा, यानी संख्या को बढ़ाएंगे तो चुंबकीय क्षेत्र बढ़ेगा, यानी बी समानुपाती क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, बी समानुपाती एन। आपको पता है जो दूरी होती है वो हमेशा व्युत्क्रमानुपाती में आती है, ठीक है। दूरी बढ़ाएंगे तो क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र घटने लगेगा। तो बी, बी जो होगा इसके त्रिज्या के क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती होगा। क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती, ठीक है, क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती, ठीक है। और वो भी दूरी के कितने, दो गुने के, ठीक है, उसकी दुगुनी दूरी के क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती होगा। इन्हीं सबको मिला देंगे तो इसके कारण इसके जो केंद्र पे जो चुंबकीय क्षेत्र होगा वो क्या हो जाएगा, हमें पता चल जाएगा, यानी बी समानुपाती क्या हो जाएगा, N I upon two R, N I upon N I upon two R, ठीक है। अब यहां से आपको पता है कि बी, बी का जब, सॉरी जो प्रोपोर्शनल का चिन्ह है इसको हटाएंगे तो नियतांक आएगा, नियतांक वही आएगा, क्या आएगा, mu zero upon four pi, mu zero upon four pi N I upon two R.
आपको पता है सब इसमें वैल्यू क्या है, इसका मान पता है, इसका मान कितना होता है, इस वैल्यू का मान सबको पता है कितना होता है, अभी हमने बताया दस का घात माइनस सात होता है, दस घात माइनस सात, ठीक है, दस घात कितना होता है, माइनस सात होता है, दस घात माइनस सात। इंक अभी डाले हैं लेकिन ये पका अभी यहाँ तक नहीं आया है। दस घात कितना होता है, माइनस सात होते हैं इसकी वैल्यू, ठीक है। तो जब आप न्यूमेरिकल सॉल्व करें तो इसका मान इतना रख सकते हैं, या आपको ऑप्शनल के अनुसार जैसे दिया हो ऑप्शन उसके अनुसार आप लोग रख के सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया धारावाही कुंडली के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का फार्मूला। इस फार्मूले को आप लोग नोट कर लीजिएगा, आगे फार्मूले आएंगे और इसी पे आपके न्यूमेरिकल सॉल्व करने होंगे, ठीक है। और इधर जो लेसन है इससे आपका न्यूमेरिकल ही पूछता है, एक दो न्यूमेरिकल जरूर पूछेगा, ठीक है। ऑप्शनल बहुत कम पूछता है, न्यूमेरिकल ज्यादा पूछता है इधर से, ठीक है। चलिएगा तो इस फार्मूले को नोट कर लीजिएगा। और हम अब पढ़ेंगे धारावाही परिनालिका का चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। धारावाही परिनालिका, अब सोलेनॉइड पढ़ेंगे, सोलेनॉइड जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सोलेनॉइड के सोलेनॉइड इंजन बनते हैं, ठीक है, आप भी घर पे बना सकते हैं। चलिए तो वो देख लेते हैं उसके बारे में कि क्या होता है सोलेनॉइड, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिएगा आप लोग। अब हम लोग देखेंगे धारावाही परिनालिका का, परिनालिका का चुंबकीय क्षेत्र, परिनालिका का चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र। देखिए परिनालिका क्या होता है, धारावाही एक कुंडली है, एक धारावाही परिनालिका, ठीक है। तो मैंने अभी बताया कि जो हम लोग रॉड का यूज करते हैं इसमें, ठीक है, उसको क्या कर दे, खोखला कर दे, क्या कर दे, खोखला कर दे, तो वही बन जाता है हमारा परिनालिका, ठीक है। यानी यह बीच से क्या है, खोखला है, बीच से क्या है, ये खोखला है, ठीक है, बीच से क्या है, ये खोखला है। तो इसी को और इसी पे हम लोग क्या करेंगे, इंसुलेटेड वायर, कॉपर के वायर को क्या करेंगे, राउंड कर दे, इसमें फेरे लगा देंगे, ठीक है। तो इसके कारण भी क्या होगा, इसके अंदर क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा। तो इसी को हम लोग बोलते हैं धारावाही परिनालिका। इसका काफी यूज है, ठीक है, हमारे दैनिक जीवन में। इस पे कई इंजन भी बनाए गए हैं, ठीक है, इंजन भी आप इसके सिद्धांत पे बना सकते हैं, सोलेनॉइड इंजन उनको बोलते हैं, ठीक है, ये होता है। तो जब इसमें हम लोग धारा प्रवाहित करते हैं, ठीक है, तो इसके क्या कारण क्या होता है, इस परिनालिका के अंदर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। तो उसी चुंबकीय क्षेत्र कितना उत्पन्न होगा उसी के फार्मूले को हमको जानना है कि उसका इक्वेशन क्या होता है, ठीक है। तो जो इसका इक्वेशन होता है, यानी जब इसमें हम एन फेरे लगाए हैं, ठीक है, इस परिनालिका के ऊपर हम एन फेरे लगाए हैं, एन फेरे हैं, ठीक है, और इसमें आई धारा प्रवाहित कर रहे हैं। और जो ये जो कुंडली है, ठीक है, ये जो परिनालिका है, इसकी जो लंबाई है एल है, क्या है लंबाई जो है क्या है, एल है, ठीक है। तो इसमें उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा, तो जनरली फिर इसका निकाल सकते हैं कि जो चुंबकीय क्षेत्र होगा वो समानुपाती होगा आई के, जस्ट जस्ट पिछले टॉपिक के हिसाब से, ठीक है। और फेरे के जो संख्या होंगे उसके भी क्या होगा, समानुपाती होगा, क्योंकि इनकी संख्या बढ़ेगी तो चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। और आपको पता है कि जो लंबाई है उसके क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती होगा, तो बी व्युत्क्रमानुपाती होगा किसके, एल के। और फिर इन सबको जोड़ेंगे तो इस चुंबक के, इस परिनालिका के अंदर कितना चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, परिनालिका के अंदर, ठीक है, परिनालिका के अंदर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र जो होगा बी बराबर, तो इसको बी बराबर नहीं, पहले हम लिख लेते हैं बी प्रोपोर्शनल क्या होगा, एन आई अपान एल होगा, एन आई अपान एल, ठीक है। और यहाँ से प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटाएँगे, प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटाएँगे तो आएगा आपका नियतांक, और वो नियतांक आता है म्यू जीरो, क्या आता है, म्यू जीरो, ठीक है। क्योंकि परिनालिका के अंदर हम लोग चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात कर रहे हैं तो यहाँ पे नियतांक जो आता है म्यू जीरो आता है, ठीक है। तो बी बराबर आएगा म्यू जीरो, और उसके बाद से क्या है, एन आई अपान एल, ठीक है। इसी फार्मूले के अनुसार के सहयोग से हम परिनालिका के अंदर कितना चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा उसको ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। देखिए सोलेनॉइड इंजन कैसे बनाए जाते हैं, इस पे हम हमारे क्या बनाए जाते हैं, इंजन भी बनाए जाते हैं, क्योंकि इसके खोखला, ये अंदर क्या है, खोखला है, तो इसके अंदर हम पिस्टन लगा सकते हैं। वो पिस्टन जैसे आपका diesel, diesel engine, petrol engine में जो जैसे पिस्टन काम करता है उसी तरह इसमें काम करेगा, ठीक है। तो देखिए कैसे बनाया जाता है, ये आपका ऐसे बना दिया जाता है, समझिए जिसमें पिस्टन आपका ऊपर नीचे होता है, समझिए वो ऐसे बन जा, बना देते हैं हम परिनालिका को, ठीक है। इसके ऊपर कॉपर के वायर को लपेट के इसको बना देते हैं और इसके इधर हम क्या लगा देते हैं, पिस्टन लगा देते हैं, ठीक है। वो विद्युत चुंबकीय पदार्थ होते हैं, ठीक है, जो चुंबक को चुंबक से आकर्षित होते हैं वैसे उसी का पिस्टन बनाना है, ठीक है। तो देखिए जब पिस्टन ऐसे लगा देते हैं, ठीक है, पिस्टन इधर लगा देते हैं, तो देखिए क्या होगा, इसको हम बैटरी से कनेक्ट कर देते हैं। देखिए उधर हम फार्म उधर डायग्राम बना रहे हैं, ठीक है। देखिए ये हमारा क्या है, ये समझिए हमारा पिस्टन है, ठीक है, यहां से ये हमारा क्या है, पिस्टन है, और ये क्या हमारी परिनालिका है, ये वाली, ठीक है, इसमें कॉपर के वायर लपेटे गए हैं। तो इसे कॉपर के वायर जितने आप फेरों की संख्या बढ़ाएंगे इसमें मैग्नेटिक फील्ड उतना ही ज़्यादा शक्तिशाली उत्पन्न होगा, ठीक है। तो ऐसे लपेट के और क्या करते हैं कि इसको एक बैटरी से क्या करते हैं, कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। इसका एक वायर इधर बैटरी से कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है, और एक वायर को स्विच द्वारा, ठीक है, एक वायर को एक स्विच द्वारा ऐसे करके कनेक्ट करते हैं स्विच से। मान लीजिए हमारी स्विच है और यहाँ पे जो व्हील लगी होती है, ठीक है, जो पिस्टन में व्हील लगी होती है, इसको ऐसे डिजाइन किया जाता है कि यह एक बार इसको टच करेगा, यानी स्विच को ऑन करेगा, यहीं ऑफ करेगा, ऑफ ऑटोमेटिक रहता है, ठीक है, ऑफ ऑटोमेटिक रहता है। तो ये ऐसे रहेगा उठा हुआ, हमेशा इसमें स्प्रिंग रहती है, हमेशा उठा रहेगा। और पिस्टन को ऐसे, ये व्हील को ऐसे डिजाइन किया जाता है कि ये इसको एक बार ऐसे दबा के इसको चालू करेगी, ठीक है, दबा के क्या करेगी इसको, इस पे इस स्विच को क्या कर देगी, ऑन कर देगी। आपको पता है ये सब मेटल से होगा, तो इसके जो दूसरा सिरा है इसको लगा के इधर जो मेटल लगा रहता है, ठीक है, उसे कनेक्ट कर देते हैं। क्या करते हैं, उसे कनेक्ट कर देते हैं। तो देखिए जब ये व्हील इस साइड में है तब इसको, ये स्विच को ऑन करना है, ऐसा एडजस्ट करना है। तो ऑन करेगी तो इसमें क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होगा। क्या होगा, यहाँ पे मैग्नेट उत्पन्न हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, यहाँ पे मैग्नेट उत्पन्न हो जाएगा, यानी समझ लीजिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऐसे मैग्नेटिक फील्ड क्या हो जाएगा, उत्पन्न हो जाएगा, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न हो जाएगा तो ये भी लौह चुंबकीय पदार्थ होता है, ठीक है। तो क्या होगा, यह इस सोलेनॉइड के अंदर क्या होगा, आकर्षित होगा। तो जैसे आकर्षित होगा इसका क्या होगा, स्विच ऑफ हो जाएगा। ऑफ हो जाएगा तो ये फिर क्या होगा, अपनी पोजीशन पे फिर बैक आएगा, ठीक है। फिर बैक आएगा तो फिर ये ऐसा सेट होता है कि फिर ये स्विच ऑन हो जाएगा, फिर इसमें चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, फिर इसमें जाएगा। ऐसे करते हुए ये क्या करेगा, एक यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाएगा। और इस तरह ये क्या करता है, एक यांत्रिक ऊर्जा उत्पन्न करने लगता है, यानी इंजन ऐसे हम बना सकते हैं, सोलेनॉइड इंजन, ठीक है। तो बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियो अपलोड, अपलोड हैं सोलेनॉइड इंजन के, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो उसका वर्क प्रिंसिपल कैसे ऐसे काम करता है, ठीक है। इसको बैटरी से कनेक्ट कर देंगे और जब भी इसमें करंट जाएगी तो क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड उत्पन्न होगा, तो ये क्या करेगा, इसको अंदर खींचेगा, ठीक है। इसमें व्हील लगाई जाती है तो व्हील के रोटेशन के कारण फिर क्या होगा, यह पुनः वापस आएगा, पुनः इसका स्विच ऑन होगा, फिर इसमें मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होगा, फिर यह खींचेगा, ठीक है। तो ऐसे क्या करता है ये सोलेनॉइड इंजन कार्य करता है। बात समझ में आई है? तो सोलेनॉइड आप समझ गए। तो सोलेनॉइड जो है बहुत ही ज़रूरी है, इसे आज की दुनिया में बहुत ही काफ़ी काम का चीज़ है, ठीक है। सोलेनॉइड इंजन आप इसे घर पे भी बना सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये था इसके, तो यही हमें बस ये फार्मूला याद रखना है कि जो सोलेनॉइड के अंदर जो चुंबकीय क्षेत्र, ये जो चुंबक उत्पन्न हुआ है यहाँ पे, वो कितना होगा, तो इसके अनुसार हम लोग ये लंबाई है, ठीक है, एल है, इसके अनुसार हम निकाल सकते हैं कि इसके अंदर कितनी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ है, ठीक है। तो आप जितना चुंबकीय क्षेत्र जाना, ज्ञात, मतलब क्रिएट करना चाहते हैं, आप फेरों की संख्या, धारा में उसमें वोल्टेज का मान बढ़ाइए लंबाई के अनुसार, ठीक है, लंबाई को एडजस्ट करके आप जितना चाहें उतना चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग फार्मूला याद रख लीजिएगा। और आपको आगे एक सारणी दिखाया गया है, यानी जितने जितने हमको इस चैप्टर में फार्मूले हैं उन सबको एक सारणी द्वारा यहाँ पे दिखा दिया गया है। तो उसको, उस सारणी को हम, हम लोग आपको भी दिखा रहे हैं। आप लोग क्या करिए कि जितने फार्मूले हैं सबको एक जगह नोट करके याद कर लीजिए, ठीक है, सबको नोट करके एक जगह याद कर लीजिए। और फिर हम लोग आगे देखेंगे अब अगला टॉपिक लारेंज बल। लारेंज बल तो ये भी आप लोग पढ़ चुके होंगे, ठीक है, ये भी बहुत ही आसान है, तो आप लोग इसको नोट कर लिए। फिर देखते हैं हम लोग लारेंज बल। चलिए देखते हैं हम लोग अगला टॉपिक लारेंज बल। लारेंज बल, ठीक है, लारेंज बल पढ़ेंगे। तो जैसे आपका एक कोई आवेश था, ठीक है, जब वो गति कर रहा था किसी धारावाही चालक में, तो उसके कारण क्या उत्पन्न हो रहा था, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा था, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा था, ठीक है। तो अब हमें बताना है कि लारेंज बल, ठीक है, तो वहां पे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा था। अब क्या होगा कि किसी एक समान चुंबकीय क्षेत्र में, ठीक है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में कोई धारावाही चालक रख के और उसमें हम किसी आवेश को भी वेग से गतिमान करेंगे, ठीक है, तो उस पर एक बल लगेगा। क्या लगेगा? उस पर एक बल लगेगा, और उसी बल को हम लोग बोलते हैं लारेंज बल। क्या बोलते हैं? लारेंज बल, ठीक है। यानी कोई आपका एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, ठीक है, और जब इसमें कोई आवेश, कोई जो आवेश है वह भी वेग से क्या करेगा, इसमें गति करेगा, तो उस पर क्या लगेगा, एक फोर्स लगेगा। क्या लगेगा? एक फोर्स लगेगा, और उसी फोर्स को हमें बताना है कि वो फोर्स कितना लगेगा, ठीक है। तो देखिए हमारे ये चुंबकीय क्षेत्र क्या है, बी है, यानी जो चुंबकीय क्षेत्र बी है और क्यू क्या है, हमारा आवेश है, और वी वेग से क्या कर रहा है, गति कर रहा है। वी वेग से क्या कर रहा है, गति कर रहा है, ठीक है। वी वेग से क्या कर रहा है, गति कर रहा है। बात समझ में आई है? तो चलिए भी वेग से गति कर रहा है, आपको देखिए मान लीजिए गति कर रहा है ऐसे, तो इसकी ये जो गति की दिशा है और ये जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, इसके बीच आपका कोण बन रहा है थीटा, ठीक है, कोण बन रहा है। चलिए तो ये हमारा कोण बन रहा है, तो ऐसे गति कर रहे तो इसमें बल लगा, वो बल कितना लगेगा, तो देखिए कितना लगेगा बल, जो F होगा चुंबकीय क्षेत्र के क्या होगा, समानुपाती होगा, यानी जितना चुंबकीय क्षेत्र का मान प्रबल होगा उस पर फोर्स जो अप्लाइड होगा वो उतना ही क्या होगा, ज्यादा होगा, उतना ही क्या होगा, ज्यादा होगा। यानी यहां से हम F proportional क्या लिख सकते हैं, B, ठीक है। जो F होगा वह किसके प्रोपोर्शनल होगा, Q के, ठीक है, यानी जो आवेश होगा उसके क्या होगा, प्रोपोर्शनल होगा क्या, बल, ठीक है, यानी आवेशों की संख्या बढ़ेगी तो बल का विमान क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है। चलिए और अगला जो है F proportional क्या होगा, V के, यानी जो आपका वेग है, वेग है आवेश का वो जितना तेज होगा उस पर जो फोर्स है उतना ही क्या होगा, ज्यादा लगेगा, ठीक है। और तीसरी है, तीसरी तो हो गई, चौथी कंडीशन है कि जो F होगा वह चुंबकीय क्षेत्र और इस वेग के बीच जो कोण बना है उसकी जया के क्या होगा, समानुपाती होगा, यानी F proportional sine theta. अब सबको जब एक में करेंगे तो आता है आपका F proportional Q V B sine theta. ये फार्मूला आपको पता है, पहले से ही पता होगा, F proportional Q V B sine theta, ठीक है। और ये जब प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटाते हैं तो आपको पता है क्या आएगा, नियतांक आएगा, क्या आएगा, नियतांक बराबर K Q V B sine theta. और यहाँ पे के बराबर हम लोग रखेंगे वन, तो यही ए बराबर आ जाता है क्या, Q V B sine theta, ठीक है। ये हमारा फार्मूला आ गया। इसी फार्मूले को हम लोग लॉरेंज बल कहते हैं, ठीक है। कोई आपसे पूछे लॉरेंज बल बताइए तो आप डायरेक्ट बता सकते हैं कि F बराबर Q V B sine theta, ये जो हमारा लॉरेंज बल है। अर्थात किसी भी गतिमान आवेश को किसी एक समान चुंबकीय क्षेत्र में प्रवाहित करेंगे तो उस पर एक बल लगता है, उसी बल को हम लोग बोलते हैं लॉरेंज बल, जिसका मान होता है F बराबर Q V B sine theta, ठीक है। तो आप लोग इस इक्वेशन को याद रखिएगा, इस पे आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने के मिलेंगे, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिएगा। और इस वीडियो का लास्ट टॉपिक होगा दो समांतर धारावाही चालकों के मध्य बल। जैसे अभी मैंने जब फर्स्ट टॉपिक शुरू किया था उसी में बताया था कि जो इनके बीच गैप रखा जाता है क्यों रखा जाता है, ठीक है। तो उसका कारण यहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा क्यों रखा जाता है, वहां पे भी मैंने बताया, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग उसको उस पर कितना बल जो लगेगा वो भी पता चल जाएगा जिस फार्मूले से आप निकालेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको नोट कर लीजिएगा, फिर देख लेते हैं इस टॉपिक को भी। तो इसको नोट करिए।
देखिए क्या है टॉपिक, तो दो समांतर चालकों के बीच, चालकों के बीच दो समांतर धारावाही चालकों के मध्य बल, ठीक है, बल कितना लगेगा यही हमें बताना है। तो अभी हमने बताया कि जैसे देखिए दो चालक तार हैं समांतर है, यानी उनके बीच की दूरी क्या होगी, हर जगह बराबर होगी, ठीक है। तो दो कंडीशन हो सकती है कि इस एक चालक तार में ऐसे धारा जा रही है तो दूसरे में भी ऐसे धारा जा रही हो, या ये हो सकता है कि ये चालक तार में एक धारा ऐसे आ रही है तो एक धारा ऐसे जा रही है, यानी एक दूसरे के विपरीत और समान दिशा में, दो कंडीशन हो सकती है, ठीक है। तो देखिए क्या होता है, जब चालक तार, दो चालक तार हैं, इनको समांतर रख के, ठीक है, और जब इसमें धारा प्रवाहित किया जाता है तो यदि धारा की दिशा क्या हो, समान होगी, धारा की दिशा क्या हो, समान हो, तो आपको पता है जब धारा की दिशा समान होगी तो इसमें भी क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, जनरेट होगा, ठीक है, और इसमें भी मैग्नेटिक क्या होगा, जनरेट होगा, ठीक है। तो ये क्या होंगे, समझिए कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे उत्पन्न होगा, समझिए इसका ये एन है तो ये एस है, तो इसका जो होगा ये एस और ये एन उत्पन्न होगा। तो आपको पता है कि जब असमान विपरीत पोल होंगे तो उनमें क्या होगा, आकर्षण होगा, अर्थात ये जो तार हैं एक दूसरे की तरफ क्या होने लगेंगे, आकर्षित होने लगेंगे, क्या होने लगेंगे, आकर्षित होने लगेंगे, ठीक है। यानी देखेंगे तो ये धीरे धीरे ये जो वायर है ऐसे, ये जो वायर है ऐसे हो जाएगा, ठीक है, और ये वायर कैसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, यानी एक दूसरे की तरफ क्या होने लगेंगे, आकर्षित होने लगेंगे, ठीक है। या दूसरी कंडीशन, ये तो फर्स्ट कंडीशन थी, दूसरी कंडीशन क्या है कि दोनों की दिशा क्या है, विपरीत है, तो विपरीत है तो इसमें भी मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होगा और यहाँ पे भी मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होगा, तो जो यहाँ पे पोल उत्पन्न हो जाते हैं वो समान पोल, ठीक है, समान पोल उत्पन्न हो जाते हैं, तो इनमें क्या होने लगता है, प्रतिकर्षित होने लगता है, यानी एक दूसरे को दूर ढकेलने लगते हैं, तो ये समझिए तार ऐसे होने लगेगा, ठीक है, ऐसे दूर हटने लगेगा। बात समझ में आई? तो इसलिए आप लोग देखेंगे कि जो पोलों पे वायर बिछाए जाते हैं तो उनके बीच एक डिस्टेंस रखा जाता है ताकि ये एरर ना आए, ठीक है, ये जो एरर आए ये ना आए उसमें, ठीक है, तो इसलिए ये है। तो ये जो आकर्षण और प्रतिकर्षण बल लग रहा है इसकी वैल्यू कितनी होगी, ठीक है, उसे हमें बताना है। तो जैसे मान लीजिए इसमें I one धारा बह रही है, इसमें आई टू, I one और आई टू धारा बह रही है, इनके जो बीच की दूरी है ये वो क्या है, डी है, क्या है, डी है।
ठीक है, क्या है, डी है। तो इसके बीच जो बल लगेगा, जो हमारा आकर्षण बल, ठीक है, और ये जो बल लग रहे हैं आकर्षण बल और प्रतिकर्षण बल, इसका मान कितना होगा उसे हमें निकालना है, ठीक है। तो जो दोनों बल होगा, आकर्षण या प्रतिकर्षण बल, उसका मान कितना होता है, तो एफ अपान एल बराबर, एफ अपान एल बराबर होता है आपका K two I one I two upon D. इसको आपको ट्वेल्थ, ट्वेल्थ क्लास में या टेंथ क्लास में इसका आपको डेरिवेशन दिया है, ठीक है। तो हमें डेरिवेशन से मतलब तो है नहीं, जस्ट हमें फार्मूला याद रखना है, ठीक है। और यहाँ से के बराबर वही जो नियतांक रखते आए हैं, mu zero upon four pi, mu zero upon four pi, तो रखेंगे तो वही आएगा एफ अपान एल बराबर mu zero upon four pi two I one I two upon D. ये जो होता है हमारा क्या होता है, फार्मूला होता है। आपको पता है इसकी वैल्यू क्या होती है, दस घात माइनस सात, दस घात माइनस सात, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, फार्मूला है। इसमें I one I to क्या है, तो दोनों चालकों में बहने वाली क्या है, धारा है, इसका मान एम्पियर में होना चाहिए। और डी क्या है, तो उन चालक तारों के बीच की दूरी है। बात समझ में आई है? चलिए, तो ये फार्मूला आप लोग क्या रखिएगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो और इसके जो आगे हैं, चुंबकीय बल की दिशा ज्ञात करने का जो फ्लेमिंग का हाथ का नियम है, ठीक है, दाएं हाथ का नियम, बाएं हाथ का नियम, ये सब देखेंगे हम लोग अगले वीडियो में, ठीक है। इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आपको जितना भी पढ़ाया गया है पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा होगा तो आप लोग लाइक कर लीजिएगा, ठीक है। और जैसा भी वीडियो लगा हो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं। जो भी आगे टॉपिक है उसको अगले वीडियो में देखेंगे। अगले वीडियो में इसकी थ्योरी पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी, उसके बाद से हम इसके न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।